स्वागत है आप सभी का हमारे और आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes में। तो कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो फाइनली आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, जो भी लोग bihar polytechnic में एडमिशन lateral entry से लिए हैं। यानी इस वीडियो में हम bihar polytechnic lateral entry 3rd semester का यानी electrical branch के syllabus के ऊपर फुल डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कि जो आप लोग bihar polytechnic lateral entry का एग्जाम दे करके bihar polytechnic के सेकेंड ईयर यानी 3rd semester में एडमिशन ले लिए हैं और अगर आपका ब्रांच इलेक्ट्रिकल है तो आखिर उसमें से कौन-कौन से सब्जेक्ट यानी विषय पढ़ना है। और इस क्वेश्चन को बहुत सारे स्टूडेंट के द्वारा कमेंट किया गया था, यानी जितने भी स्टूडेंट को इलेक्ट्रिकल मिला था तो सभी लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हम लोग का जो एडमिशन है वो पॉलिटेक्निक कॉलेज में हो गया है, अब हमें बता दीजिए कि electrical branch में आखिर कौन-कौन से विषय पढ़ना है। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह bihar polytechnic lateral entry 3rd semester electrical branch का syllabus है। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो हम आप सभी को बता देते हैं कि हमारे चैनल यानी आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes के माध्यम से bihar polytechnic lateral entry से संबंधित जितने सारे अपडेट होते हैं सबसे पहले और सटीक रूप से आप सभी के पास पहुंचाए जाते हैं। तो अगर आप लोग इसको सब्सक्राइब करके जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर देते हैं तो जैसे ही हम कोई वीडियो को अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा। और आप लोग कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आखिर आपको कौन से पॉलिटेक्निक कॉलेज में electrical branch मिला है। तो देखिए इसके हेडिंग में क्या लिखा गया है, चलिए आप सभी को बताते हैं। State board of technical education Bihar, यानी इसका शॉर्ट फॉर्म होता है sbte। कहने का मतलब है जो आप लोग एग्जाम दिए थे lateral entry का, वो बोर्ड था BCECE, और इसका फुल फॉर्म होता है Bihar combined entrance competitive examination board. लेकिन जो BCEC board है ये केवल एग्जाम को करवाता है और counselling को कराता है, लेकिन बाकी जो काम होता है ये sbte कराता है। यानी अब BCEC board है इससे नाता आप लोग का खत्म हो गया, अब आप लोग को sbte board से संबंध रखना होगा और जितने भी सेमेस्टर एग्जाम होंगे सभी के सभी sbte board ही कंडक्ट कराएगा। अब चलिए आप सभी को बता दें कि आखिर कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं और आखिर कितने नंबर का आप लोग का एग्जाम होगा। तो देखिए bihar polytechnic lateral entry 3rd semester का पहला सब्जेक्ट है Introduction to electric power generation system, ये आप लोग का पहला सब्जेक्ट है। दूसरा है इलेक्ट्रिकल सर्किट, तीसरा है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स मेजरमेंट, चौथा सब्जेक्ट है इलेक्ट्रिक मोटर्स एंड ट्रांसफार्मर्स, पांचवा सब्जेक्ट है fundamental of basic electronics and digital electronics. तो आप लोग देख लीजिए bihar polytechnic lateral entry में जो है आखिर पांच सब्जेक्ट कौन-कौन से पढ़ने हैं। और एक और बात, वैसे लोग जो ट्वेल्थ पर bihar polytechnic lateral entry का फॉर्म को फिलअप किए थे तो उनको दो सब्जेक्ट और एक्स्ट्रा पढ़ना होगा। कौन-कौन? इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स। लेकिन वैसे स्टूडेंट जो भी लोग आईटीआई पर फॉर्म को फिलअप किए हैं तो इनको मात्र पांच ही सब्जेक्ट पढ़ना होगा। अब चलिए आप सभी को बता दें कि आखिर कितने नंबर का परीक्षा होता है। तो देखिए जो आपके एग्जाम है ये सत्तर नंबर का जो होगा ये दूसरे सेंटर पे होगा, और ये जो दस नंबर है ये टीचर असेसमेंट होता है, यानी स्टूडेंट और टीचर के बिहेव के रूप में इसको मिलता है। और बाकी जो बीस नंबर है ये क्लास टेस्ट होगा, यानी जितने पढ़ाई हो जाएगा और उसके जो है अगले सप्ताह में एक टेस्ट होगा, और टेस्ट में आपका जितना नंबर आएगा बीस नंबर में से उतना को ऐड किया जाता है। तो आपका सत्तर, बीस और दस ये सौ नंबर हो गया। और अगर सबको आप लोग काउंट करते हैं तो टोटली तीन सौ पचास नंबर हो जाएगा। अब चलिए आप सभी को बता दें कि जो आप लोग का प्रैक्टिकल है इसमें आखिर कितने नंबर के क्वेश्चन होते हैं। तो देखिए आप लोग का पहला प्रैक्टिकल है introduction to electric power generation laboratory, दूसरा है electrical circuit laboratory, web technology lab, और इसके आप लोग नीचे देख सकते हैं दो और है, और ये टोटली है दो सौ नंबर का, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसके नीचे है टर्म वर्क, और टर्म वर्क में आप लोग देख सकते हैं क्या क्या है, पाइथन है और fundamentals of basic electronics and digital electronics है। और आप सभी को बता दें जो आप लोग का 3rd semester का एग्जाम है ये टोटली सात सौ पचास मार्क्स का होगा। और सात सौ पचास मार्क्स का आखिर किसका होगा, जो लोग आईटीआई पर फॉर्म फिलअप किए हैं उनको, क्योंकि इनको बस पांच ही सब्जेक्ट पढ़ना है। लेकिन वैसे स्टूडेंट जो लोग इंटर यानी ट्वेल्थ पर फॉर्म को फिलअप किए हैं तो इनको दो सौ नंबर और जोड़ लीजिएगा, क्योंकि इसमें इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स आ जाएगा। और आप लोग इसको जब स्क्रॉल करेंगे तो नीचे डिटेल रूप में देखेंगे कि आखिर कौन से विषय में यानी कौन से सब्जेक्ट में आखिर कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं। और अगर आप लोग इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो आप सभी को हमारे यानी diploma classes के व्हाट्सअप नंबर बहत्तर पचास बाईस इक्यासी चौरासी। इस नंबर पे आप सभी को मैसेज करना होगा और मैसेज करके सबसे पहले आपको अपने पॉलिटेक्निक कॉलेज का नाम लिखना होगा और उसके बाद बोलना होगा कि सर हमको 3rd semester ka syllabus चाहिए। ओनली व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा क्योंकि कॉल को रिसीव नहीं किया जाएगा।